आज मैं आप लोगों के लिए बथुए साग का मसाले वाली ग्रेवी सब्ज़ी लेकर आई हूँ। ये सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी बनके तैयार होता है। इसे आप रोटी, चावल या नान के साथ भी ले सकते हैं। ये बच्चों से लेकर बड़ों तक सभी को बहुत ही अच्छे लगते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं सब्ज़ी बनाना। इसके लिए मैं यहाँ पे सबसे जो मेन इंग्रेडिएंट्स है वो है बथुआ। वो आधा किलो बथुआ ले ली हूँ और उसके जो सॉफ्ट हरी पत्तियाँ होती हैं उसे हम अच्छे से साफ करके धुल लेंगे और उसे हम रफली चॉप कर लेंगे। तो यहाँ पे पानी बॉईल करने को रख दी हूँ मैं लगभग दो ग्लास, एक लीटर एक लीटर करीब यहाँ पे पानी है। और वो पानी जब अच्छे से बॉयल हो जाए तो उसमें हम बथुआ का साग डाल देंगे और लो टू मीडियम फ्लेम में हम इसे पकाएँगे। तो इस तरह से आराम से धीरे धीरे चलाते हुए इसमें ना ही मैं अभी नमक डाल रही हूँ, ना ही हल्दी डाल रही हूँ, बिना कुछ डाले इसे हम पकाएँगे लगभग दस मिनट तक। दस मिनट में बिल्कुल सॉफ्ट हो जाते हैं, आप देख सकते हैं। इस तरह से हम लगातार चलाते रहेंगे। ये हमारा साग बहुत अच्छे तरीके से पक चुका है। गैस के फ्लेम को बंद करके इसे हम ड्रेन कर लेंगे। तो सारे बथुए के साग को ड्रेन करते हुए इसका जो पानी है उसे हम रख लेंगे। बाकी के जो हम ग्रेवी बनाएँगे जब सब्जी में तो वो हमारे काम में आएँगे। तो आप ये देख सकते हैं बहुत ही सॉफ्ट और हरे पत्तियाँ हमारी बथुआ के निकल आए हैं। और ये पत, ये पानी को भी हम साइड में रख देते हैं। आगे चल के सब्जी में हम यही पानी यूज करने वाले हैं। बहुत ही टेस्टी और हेल्दी होता है ये पानी। इसे पानी को वेस्ट मत करिए। आप चाहे तो इस पानी से पराठा या पूड़ी के लिए आटा भी सान सकते हैं। तो अब हम ग्रेवी बनाने के लिए कढ़ाई में लगभग तीन से चार बड़े चम्मच सरसों का तेल ले लिए हैं और उसमें एक छोटा चम्मच में जीरा है। जीरे को चटकने के बाद उसमें हम हरी मिर्च डालेंगे। यहाँ पे दो बड़े साइज के हरी मिर्च को हम बारीक काट लिए हैं। तीता आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। बथुआ का साग थोड़ा मीठा ही अच्छा लगता है तो इसलिए मैं यहाँ पे मिर्ची कम यूज़ की हूँ। अगर आपको ज़्यादा तीखा खाना है तो आप यहाँ पे ज़्यादा मिर्ची यूज़ करिएगा। लहसुन मैं यहाँ पे 25 से 30 कलियाँ जो है उसे बारीक काट ली हूँ। लहसुन यहाँ पे थोड़ा ज़्यादा यूज़ होता है और उसी के साथ मैं अदरक ले ली हूँ चार इंच के बड़े टुकड़े में कटे हुए। अदरक को हम बारीक नहीं काटेंगे, थोड़े बड़े टुकड़े में काटेंगे, इससे इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो जब सारी चीज़ें अच्छे से भुन जाए तो यहाँ पे मैं ले रही हूँ दो मीडियम साइज़ के प्याज, जिसे मैं ऐसे रफली चॉप कर ली हूँ। एक कटोरी प्याज है ये, इसे भी हम अच्छे से भुन लेंगे।
प्याज को हमें गोल्डन या गोल्डन ब्राउन नहीं करना है, जब हल्का सा ये नरम हो जाए, तब हमारे तब हम इसमें डाल देंगे बेसन। ये भुना हुआ बेसन है जिसमें मैं तवा में, सूखे तवे में मैं बेसन ले ली थी चार से पाँच चम्मच और उसे लो फ्लेम में हम भून लिए थे। तो आप ये दे सकते हैं, यहाँ पे भुना हुआ बेसन ही हम यूज़ करेंगे। नहीं तो क्या होता है, जब हम बेसन को इसमें डालते हैं तो बेसन गुठलियाँ पकड़ लेती हैं और वो अच्छे नहीं लगते हैं टेस्ट में। तो यहाँ पे भुना हुआ बेसन ही डालिए, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो यहाँ पे मैं तीन से चार बड़े चम्मच जो है भुना हुआ बेसन डाली हूँ। इससे ग्रेवी का जो थिकनेस है ना, वो बहुत अच्छा आता है। अब यहाँ पे दो मीडियम साइज़ के मैं टमाटर ले ली हूँ। उसे भी मैं रफली चॉप कर ली हूँ। तो टमाटर को भी डालते हुए उसी के साथ हम नमक डाल देंगे। नमक डालने से टमाटर जो है बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो जाते हैं और इसे भी हम थोड़ी देर चलाते हुए भून लेंगे। और इसी स्टेज में हम यहाँ पे डाल देंगे थोड़ा सा हल्दी पाउडर। चाहे तो आप इसे नहीं भी डाल सकते हैं, क्योंकि जब हम साग डालते हैं तो वो हरी हरी सब्ज़ियाँ ही अच्छी लगती हैं। तो थोड़ा सा हल्दी और नमक डालते हुए यहाँ पे थोड़ा सा मैं पानी डाल के इसे ढक दूँगी और थोड़ी थोड़ी देर में आप चलाते रहिए। पानी आप थोड़ा कम या ज़्यादा अपने हिसाब से डाल सकते हैं। तो जब अच्छे से टमाटर गल जाए ना तो हम यहाँ पे ये गोल साइज़ के छोटे छोटे अभी आलू बहुत आ रहे हैं तो ये आलू मुझे अच्छे लगे थे तो ये मैं ले ली हूँ। आप कोई सा भी आलू यहाँ पे डाल सकते हैं या आप आलू स्किप भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं सात से आठ आलू ले ली हूँ छोटे साइज़ वाले और इसे डालते हुए थोड़ी देर हम इसे भून लेंगे। आलू अच्छे से सॉफ्ट हो जाए, इसके लिए मैं यहाँ पे थोड़ा सा पानी ऐड कर रही हूँ। और पानी ऐड करके हम इसे धीरे धीरे इस तरह से चला लेंगे कि नीचे सब्ज़ियाँ ना पकड़े। तो लो टू मीडियम फ्लेम में ही हम आलू को पका लेंगे। आप चाहे तो यहाँ पे बॉइल्ड आलू भी यूज़ कर सकते हैं। अगर हम बॉइल्ड आलू आप यूज़ कर रहे हैं तो उसे इतने देर पकाने की ज़रूरत नहीं है। तो ये छोटे साइज़ के आलू हैं तो थोड़े इसको पकने में टाइम लगेगा। तो थोड़ा सा पानी डालते हुए इसे हम ढक्कन लगा के मीडियम फ्लेम में पका लेंगे। तो इसी स्टेज में यहाँ पे मैं ऐड कर दूँगी धनिया पाउडर। धनिया पाउडर यहाँ पे मैं दो छोटे चम्मच मतलब कि एक बड़ा चम्मच यूज़ कर रही हूँ। और धनिया पाउडर को डालते हुए हम अच्छे से इसे मिला लेंगे। चाहे तो आप इसमें पानी और मिला सकते हैं। और इस तरह से मिलाते हुए हम ढक्कन लगा के आलू को पकने के लिए रख देंगे। आप इस तरीके से एक बार सब्ज़ी बनाएँगे, ये बहुत टेस्टी बनके तैयार होता है। आलू को जब हम मसाले के साथ पकाते हैं तो जो भी टेस्ट होता है ग्रेवी का, वो आलू के अंदर जाता है तो सब्ज़ी और भी टेस्टी बन के तैयार होता है। तो ये देखिए, हम थोड़ी थोड़ी देर में बीच बीच में चलाते हुए इसको पका लिए हैं। बीच में मैं थोड़ा सा पानी और ऐड कर दी थी, क्योंकि पानी पूरा ड्राई हो गया था। तो ये आलू पकने में छह से सात मिनट समय लग गए हैं।
ये देखिए, ये आप देख सकते हैं, आलू बहुत अच्छे तरीके से पक गए हैं। तो लगभग 80 टू 90 परसेंट आलू को हमें पका लेना है। अब इसके बाद यहाँ पे ऐड कर रहे हैं हम लगभग एक कटोरी 100 से 150 ग्राम मटर। ये हरे और ताजे मटर है, इसे भी हम डाल के थोड़ी देर चलाते हुए इसे भी हम सॉफ्ट कर लेंगे। तो दो से तीन मिनट के लिए ढक्कन लगा के हम पका लेंगे। दो तीन मिनट में आलू और मटर दोनों अच्छे तरीके से सॉफ्ट हो जाते हैं। तो ऐसे धीरे धीरे चलाते हुए हम सब्ज़ी को पका लेंगे और अच्छे तरीके से भून लेंगे। तो इस स्टेज में यहाँ पे ऐड कर रही हूँ साग, जो हमारे साग बॉईल करके रखे थे, वो साग हम यहाँ पे ऐड कर देंगे। अब बथुआ को डालते हुए इसे भी हम दो से तीन मिनट तक अच्छे से भून लेंगे। ये बहुत ही कम तेल में सब्ज़ी बन के तैयार होता है और बहुत ही हेल्दी फॉर्म में तैयार होता है। तो ये देखिए, हमारे साग भी बहुत अच्छे तरीके से भुन चुके हैं। अब इस स्टेज में ऐड करेंगे वो जो पानी बचा हुआ था साग वाला उसे। तो अभी मैं आधा पानी यूज़ कर रही हूँ, ज़्यादा पानी एक साथ मत डालिए और फ्लेम को मीडियम करते हुए इसे थोड़ी देर हम भून लेंगे। तो इसे थोड़ी थोड़ी देर पे इस तरह से ढक्कन लगा के भूनते हुए हमें लगभग 10 मिनट हो गए हैं। थोड़ा सा पानी और ऐड कर दीजिएगा, जितना भी ग्रेवी आपको ज़रूरत है उतना पानी आप इसमें ऐड करिए। आप चाहें तो इसे ड्राई भी बना सकते हैं। तो ये देखिए हमारी सब्ज़ी बनके अब तैयार हो गई है। इसे मैं थोड़ा सा ग्रेवी वाली रखी हूँ क्योंकि इसे चावल या रोटी के साथ बहुत टेस्टी आता है। तो थोड़ा सा धनिया की पत्ती डालते हुए इसे हम गार्निशिंग कर देंगे और थोड़ा सा ऊपर से गरम मसाला पाउडर भी डालेंगे। तो हमारी सब्ज़ी बनके तैयार हो गई है। इसे आप ज़रूर बनाइए, फैमिली फ्रेंड्स के साथ एंजॉय करिए। ये इतनी टेस्टी सब्ज़ी बनके तैयार होती है कि बच्चे भी इसे बहुत प्यार से खाते हैं। तो मेरी रेसिपी आपको कैसे लगी ज़रूर बताइएगा और अगर अच्छे लगे तो इसे लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। Thank you मेरी रेसिपी को एंड तक देखने के लिए।